नमस्कार, आज मैं बात करने वाला हूँ काले गेहूं की खेती के बारे में। सबसे फायदेमंद बात काले गेहूं की यह है कि यह सामान्य गेहूं की अपेक्षा चार गुना अधिक महंगे दाम पर बिकता है, जिससे कि आप सामान्य गेहूं की खेती करने की अपेक्षा अगर काले गेहूं की खेती करेंगे तो ज़्यादा मुनाफा कमा पाएंगे। बस सिर्फ आवश्यकता है आपको अपने खेती के पैटर्न को बदलने की। इस चैनल पर मैं आपको ऐसे ही खेती के नई तरीकों के बारे में विस्तृत जानकारी देता रहता हूं। आइए अब बात करते हैं इसकी शुरुआत कहां से हुई। इस गेहूं की हाइब्रिड प्रजाति को मरु गेहूं के नाम से या इसको नाबी एमजी के नाम से भी जाना जाता है। इस गेहूं की प्रजाति को भारतीय कृषि अनुसंधान ने साल 2017-18 में खोजा था। इसमें फाइबर कंटेंट होने के कारण ये कैंसर और डायबिटीज़ के रोगों के लिए बहुत ज़्यादा अधिक गुणकारी होता है, जिसके कारण इसकी मार्केट में डिमांड बहुत ज़्यादा है। आइए अब बात करते हैं इसकी खेती कैसे की जाए। सबसे अच्छी बात यह है कि इसकी खेती सामान्य गेहूं की खेती की तरह ही की जाती है। जैसे कि आप जैसे सामान्य गेहूं की खेती करते हैं वैसे ही इसकी भी खेती करते हैं। इसकी उपज 10 से 12 क्विंटल प्रति बीघा हो जाती है, जो कि सामान्य गेहूं में भी होती है। अब बात करते हैं इसका बीज कहाँ से मिलेगा। इसका बीज आपको 80 रुपये प्रति किलो तक मिल जाता है और बीज लेने के लिए मैं डिस्क्रिप्शन में आपको उन किसानों का नंबर दे रहा हूं जो पहले इसकी खेती कर चुके हैं और कुछ बीज भंडार वाले हैं जो डायरेक्टली आपको काले गेहूं का बीज उपलब्ध करा देंगे। लगभग 60 से 100 रुपये किलो के बीच में इसका बीज आपको आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। इनके नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे रहा हूं। इसके अलावा आप ऑनलाइन भी इसके बीजों को खरीद सकते हैं। अब बात करते हैं काले गेहूं के बाजार भाव की। यहाँ पर मैं आपको कुछ स्लाइड्स में दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं कहीं पर ये 60 रुपये किलो, कहीं पर 80 रुपया केजी, कहीं पर 100 रुपया किलो, कहीं पर 120 रुपया किलो के हिसाब से ये आसानी से आपको आप इसको आसानी से बेच सकते हैं। इसके अलावा आप अपने नज़दीकी मंडी में भी इसको आसानी से काले गेहूं को बेच सकते हैं, वहां पर भी ये आसानी से बिक जाएगा। नंबर दूसरा, अगर आप बात करें इसके आटे की, तो इसका आटा Amazon पे 120 रुपये किलो से 150 रुपये प्रति किलो के हिसाब से अभी भी बिक रहा है, आप चेक कर सकते हैं। सबसे खास बात यह है कि अभी ये बहुत नई किस्म की फसल है, इसका उत्पादन अभी बहुत ही कम हो रहा है, जबकि इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है। तो आप इसकी खेती करके बहुत अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। तो इस प्रकार आप इसकी खेती करके बहुत अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। आपको सिर्फ सामान्य गेहूं की अपेक्षा काले गेहूं के बीज को अपने खेतों में डालना है, आपका मुनाफा चार गुना पक्का है। इस प्रकार मैंने आपको काले गेहूं की खेती के बारे में जानकारी दी। अगर आपका कोई सवाल हो तो आप मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं और मैं आपके हर कमेंट का इंडिविजुअली रिप्लाई देता हूं। आप मेरी अन्य वीडियोस भी देख सकते हैं जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, जिसमें कि मुख्य रूप से काली हल्दी की खेती, तुलसी की खेती, चंदन की खेती और Stevia Ki kheti या मीठी तुलसी की खेती करके आप कैसे बहुत अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं उसके बारे में मैंने विस्तृत जानकारी दी है। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत प्रेम पूर्वक धन्यवाद।